आज जब इस plant की खुदाई कर रही थी मैं तो मैंने देखा कि समय कितने प्लांटेट प्लांट्स आ गए हैं और मैंने वह सारे निकाल दिये तो आप जानते हैं यह अन्वांटेट प्लांट्स जब आते हैं तो यह क्या कर सकते हैं कुछ नहीं कर सकते हैं जिससे हमारी लाइफ में होता है कि हमारी लाइफ में पी तो कुछ अन्वांटीड आ जाते हैं और हम कुछ नहीं कर पाते हैं इनके साथ भी तो वही होता है क्या यह उस प्लांट को निकाल पाता है नहीं और वह प्लांट कहीं निकाल पाता है नहीं और वह प्लांट कहीं इस सखा रहा है और यह द्यान ही नहीं दे पाता कि इसको इग्णोर करके मुझे अपने उस पर फोकस करना चाहिए नहीं इस प्राइब उस पर फोकस ही नहीं किया उस अन्वांटिड प्रांट को बिल्कोल इग्णोर करके अपने ग्रोथ पे सारा फोकस किया सेम विद अस हमारे स साथ रहना पड़ता है हमारी मजबूरी है यह आप जो भी कहिए वह आमारी लाइफ में आ गए और रहेंगे तो आप क्या करेंगे आप इस प्लांट की तरह अपनी ग्रोथ फोकस कीजिए उन पे नहीं जब आपकी रूट्स इतनी फैल जाएंगे ना अगर मान लीजिए अग मारे साथ भी यह है अगर हम किसी को इंपोर्टेंस देना बंद कर देंगे जो वो अन्वांटेट पीपल है जो आपको उंगली कर रहे हैं अगर आप उन्हें इंपोर्टेंस देना ही बंद कर देंगे तो वो एक दिन खुद ही साइड हो जाएंगे तो उनको इंपोर्टें आप वह सब इग्नोर कर दीजिए वह आप यह मान लीजिए कि वह अन्वांटेट है और वापके न्यूट्रेंट्स कहने आये बस आप अपनी लाइफ में आगे ग्रो करने के लिए रेडी रहें कि नहीं मुझे ध्यानी नहीं देना है मुझे सब कुछ इतना कुछ मिल रहा है आप अपना ग्रो कीजिए अपनी लाइफ पे फोकस कीजिए और जो यह अन्वांटेट पीपल है या तो इनको कोई हटा देता है या फिर एक दिन आपकी उचायों को देखकर यह खुद ही हट जाते हैं क्योंकि इन्हें स्पेस ही नहीं मिलती है अगर आप स्पेस देंगे इन्हें स्पेस मिलेगी ही नहीं